तो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारा आपके चैनल पे At Mix में। तो गाइस आज हम बात करने वाले फीडिंग के बारे में, यानी डॉग जो फीडिंग डॉग को देते हैं उसके बारे में आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इसमें थ्री स्टेज है, जैसे कि सबसे पहले बात करते हैं पपी फीडिंग के, जिसमें आपको जो आपका पपी जैसे आप घर लेके आते हो उस स्टेज के बाद आपको कैसा उसको खाना देना चाहिए, किस तरह से उसको धीरे धीरे आपको स्टार्ट करना चाहिए जिसके कारण उसको ग्रो करनी चाहिए। खाने में उसके साथ साथ और क्या ऐड करना चाहिए वो भी बताऊँगा। दूसरा जो स्टेज है वो है पपी फूड का, यानी जो पपी आता है वो जो पपी जैसे कि आपका छोटा पपी है वो एडल्ट हो, होता जाता है तो धीरे धीरे उस स्टेज में आपको उसको क्या क्या खाने को देना चाहिए। और जो तीसरा स्टेज आता है वो है एडल्ट डॉग का, यानी अगर आपका डॉग वन ईयर का कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आपको कैसा उस तरह से उसको खाना यानी फीड उसको देना चाहिए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, कभी कभार कोई लोग ज़्यादा महंगे से महंगे डॉग फूड लाते हैं उसको देते हो, फिर बोलते हैं हेल्थ नहीं इंक्रीज़ हो रही है। बट सही से अगर आप फीडिंग करते हो यानी सही से उसको देते हो टाइम टू टाइम किस तरह से कितनी क्वांटिटी में आपको देना चाहिए वो अगर आपको पता हो तो उस हिसाब से आपका डॉग अगर खाने लगेगा तो डाइजेस्ट अच्छे से करेगा, उस हिसाब से उसकी ग्रोथ अच्छी खासी होगी। उसके साथ साथ क्या फीड के अंदर क्या और भी हमें ऐड करना चाहिए जिसके कारण उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशन हो जाए, जिसके कारण आपके डॉग की हेल्थ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाए। तो गाइस वीडियो से आगे बढ़ने से पहले आप सभी को एक रिक्वेस्ट ज़रूर से करना चाहता हूँ कि अगर आपको मेरी बनाई वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल नोटिफिकेशन खास ज़रूर से ऑन करके रखना जिन लोगों ने नहीं किया। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम जो है एकदम पपी एज की, यानी जब आपका पपी आप लेने जाते हो, जब घर आता है उसको किस तरह से फीडिंग देनी चाहिए। तो इस एज में क्या होता है, जैसे आप नया पप्पी घर पे लेके आते हो तो आप जैसे उनको पता है आपको कि उसके जो दांत आते नहीं है, उसका डाइजेस्ट सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता और उसकी हेल्थ भी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती और उसको समझ भी नहीं आता क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। तो उस स्टेज में क्या होता है कि जब तक वो मदर के पास होता है तब तक वो मदर मिल्क पी जाता है, उसके कारण उसकी हेल्थ अच्छी खासी ग्रोथ होती रहती है। बट कभी कभार ऐसे केस में क्या होता है कि मदर मिल्क कौन से ऐसे कारण से, जैसे कि मदर को कुछ बीमारी है या कुछ प्रॉब्लम हो जिसके कारण हम पपी को नहीं दे सकते, वो मदर मिल्क नहीं पिला सकते, तो ऐसे कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए, जैसे कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं बफेलो मिल्क पिला देते हैं, काउ मिल्क पिला देते हैं या फिर बकरी का दूध भी कभी कभार देते हैं। तो ऐसा सब आपको नहीं देना चाहिए। आपको जो डॉग्स के लिए मिल्क आता है वो आप उसे प्रोवाइड कर सकते हैं या फिर उसकी जगह पे आप सेरेलैक्स उसे दे सकते हैं। सेरेलैक्स आपको बहुत सारी कंपनी जो है पपी फूड बनाती है, डॉग फूड बनाती है, वो कंपनी जो है पपीज़ के लिए मिल्क रिप्लेसर भी बनाती है, वो आप उसे दे सकते हो। उसमें क्या करना है आपको दो चम्मच दो चम्मच उसके अंदर डाल के फिर थोड़ा बहुत गर्म पानी करके बॉयल करके उसके अंदर मिक्स करके आप पपी को तीन या चार टाइम दे सकते हैं। बट ये कंडीशन कब आती है जब जो मदर मिल्क जो है देने का बंद करता है डॉक्टर, जो बोलते कि मदर मिल्क आप मत पिलाइएगा, ये इससे प्रॉब्लम हो सकती है पपी को, ऐसी कंडीशन में। दूसरी कंडीशन हमारे सामने ऐसी आती है जब हम घर लेके आते हैं तो बहुत सारे डॉग ओनर क्या करते हैं कि जो डॉग ब्रीडर से या फिर डॉग सेलर से पूछते ही नहीं है कि हाँ उसे क्या अब तक खाने को दे रहे थे तुम लोग। मतलब कोई कोई जो मदर मिल्क दे रहा था या फिर घर से जो है दही वगैरह दे रहा था, कर्ड दे रहा था या छाछ दे रहा था, क्या दे रहा था किसी किसी को पता नहीं होता। कोई कोई भी कुछ भी खाने दे देता है तो उस कंडीशन में क्या होता है कि आप जैसे घर पे लेके आते हो तो आपका खाना भी उसको चेंज कर देते हो, आप भी कुछ दूसरा खाने को देते हैं, तो उसके कारण पपी की हेल्थ काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, वॉमिटिंग करने लग जाता है। तो फिर आप डर जाते हो कि क्या हो गया, अभी हाल जस्ट पपी मैंने बाय किया, ऐसा क्यों हो रहा है, मेरी कुछ गलती तो नहीं। तो आपकी डेफिनेटली कुछ ना कुछ उसमें गलती होती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए कि जो आप जो उनको जो भी खाने को देते थे उसकी लिस्ट आपको बना के रखने की, दो दिन आपको वही देना है। अगर वो मदर मिल्क मिल पीता था तो उसकी जगह पे आपको क्या करना है, आपको उसको सेरेलैक्स देना है या फिर मिल्क रिप्लेसर का पाउडर का डब्बा आता है जो कि आपको मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, डॉग के लिए स्पेशल आता है, वो आपको लेना है। या तो फिर आप ऑनलाइन बाय कर सकते हैं, आपको फास्ट डिलीवरी का आप थोड़ा बहुत चार्ज दे सकते हैं तो जल्दी से आपको डिलीवरी भी मिल जाएगी, तो वो आप ले सकते हैं। या फिर आप डॉग शॉप आपके यहाँ होगी तो वहाँ से भी आप मंगवा सकते हैं। वो आपको क्या करना है कि उसको थोड़ा बहुत पानी जो है थोड़ा बहुत बॉईल करना है, उसके बाद उसके अंदर वो पाउडर मिक्स करनी है कि आपको ऐसे चार या पाँच टाइम उसको देना है। जैसे कि सुबह मॉर्निंग में आठ बजे दिया, दो घंटे के या तीन घंटे के बाद वापस से दो बजे देने का है, फिर से तीन या चार बजे के बाद आप उसको पाँच साढ़े चार बजे के आसपास दे सकते हैं, फिर फिर से आपको रात आठ या नौ बजे के आसपास उसको देना है। ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि उसका पेट भरा रहता है और उसको भूख भी नहीं लगती। और ध्यान रखना पपी ऐसे कंडीशन में क्या आता है, पपी ज़्यादा टॉयलेट करेगा, पोटी करेगा, बट वो थोड़े टाइम के लिए होगा, उसको ज़्यादा आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। इसके अलावा आपको कुछ भी उसको तीखा मीठा या फिर तला हुआ या फिर रोटी वगैरह, बिस्किट्स वगैरह, मीठा वगैरह कुछ भी ऐसा बिल्कुल नहीं उसको खाने को देना है जब तक उसकी एज जो है थ्री मंथ तक नहीं हो जाती। जब वन मंथ का हो तभी आप घर लेके आएगा, उसके वन मंथ तक आपको सेरेलैक्स देना है। फिर आपको ऐसा होता है आपको उसको डेढ़ महीना तक भी दे सकते हैं, उसके बाद आपको धीरे धीरे उसको पपी स्टार्टर फूड चालू करना है। तो अब बात बात आती है सेकेंड पॉइंट यानी पपी स्टार्टर फूड की। तो पपी स्टार्टर फूड में आपको क्या करना है, अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अचानक से पपी जो पपी होता है उसको कोरा कोरा डॉग फूड देते हैं, पपी स्टार्टर फूड देते हैं, तो वो खा लेता है, बट वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, तो उसको लूज मोशन होता है या फिर वॉमिटिंग भी कर लेता है। तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको धीरे धीरे देना है। आपको कभी एक बार तो आपको एक बाउल या फिर कुछ इस तरह से आपको चम्मच वगैरह आते हैं, बड़े चम्मच, वो लेना है, उसमें आपको क्वांटिटी थोड़ी रखनी है एक दिन, फिर दूसरे दिन थोड़ी और बढ़ानी है, फिर तीसरे दिन थोड़ी और बढ़ानी है, उस तरह से आप उसे दे सकते हैं। बहुत सारे लोगों के पपी की या फिर जो डॉग की हेल्थ नहीं इंक्रीज़ होती तो उनके लिए क्या होना है, थोड़े दिन आप ये देने के बाद थोड़े दिन यानी पंद्रह बीस दिन जैसे चले जाते हैं, उसके बाद आपको क्या करना है, बॉयल एग आपको करना है। एक दिन में एक बॉयल एग आप उबाल के रखिएगा, उसका आधा हिस्सा आपको क्या करना है, सुबह मॉर्निंग में उसको देना है, आधा हिस्सा आपको जो है शाम को देना है। वो आप कैसे दीजिएगा, जैसे कि पपी स्टार्टर फूड आपको थोड़ा सा ऐड करना है, उसके अंदर जो बॉईल किया हुआ पानी आता है जो एग का, वो आप मिक्स कर सकते हैं। अगर पपी खा लेता है तो ठीक है, नहीं तो आप नॉर्मल पानी भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अंदर आपको थोड़ा बहुत उसको एग मिक्स करना है। एग के एकदम छोटे छोटे टुकड़े करना है, क्योंकि डॉग के जो दांत आते नहीं तो अच्छे से नहीं खा पाता, तो उसको छोटे छोटे टुकड़े करके आपको उसको उसको देना है। फिर आपको उसको दस या पंद्रह मिनट आपको उसको उसके सामने आप उसको रख सकते हैं, या फिर आप दो मिनट का टाइम उसको भीगने के बाद दो मिनट के बाद भी उसे दे सकते हैं। तो जो ये पपी आपका जो है खाने लगेगा। और पपी वाला फूड ही लाइएगा, अच्छी क्वालिटी का लाइएगा। उसमें देखिएगा आपकी कैल्शियम की मात्रा कितनी है, उसके अंदर विटामिन मल्टी विटामिन कितनी है। नॉन वेज वाला भी आता है, वेजिटेरियन वाला भी आता है, वो आपको अलग अलग कंपनी ड्रूल्स हो गया, पेडिग्री हो गया, एनडीड हो गया, ऐसे बहुत सारी कंपनी है जो मार्केट में आपको फूड सप्लाई करेगी, तो उसमें से भी आप देख सकते हैं। और इसके अलावा आपको जैसे कि फ़ैट और प्रोटीन का भी ध्यान रखना है कि कितने परसेंट फ़ैट है। जैसे कि कभी कभार पेडिग्री में 80 परसेंट फ़ैट, फिफ्टी परसेंट या थर्टी परसेंट कैल्शियम होता है। वैसे उस तरह से आपको अलग अलग जो ब्रीड होती है उसके हिसाब से आपको फ़ैट और कैल्शियम की मात्रा देखना है कि कि, किसमें कितना अच्छा है। और इसके अलावा जैसे कि पपी स्टार्टर फूड में आप जो है उसके अंदर मल्टीविटामिन्स या कैल्शियम वाली जो सिरप आती है वो भी उसके अंदर ऐड करके दे सकते हैं। अगर वो उस आप ऐड करते हो और पपी खाता नहीं है अच्छे से, तो आपको क्या करना है, आपको उसको चम्मच से या फिर आप कुछ उसको चम्मच या फिर बाउल जैसा आता है जो ढक्कन आता है उसमें आप उसको मुंह में सीधा डाल सकते हैं। अगर वो खाने के साथ नहीं खाता है तो, अगर खाने के साथ अच्छे से खा लेता है तो कोई दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब बात करते हैं हम एडल्ट डॉग की। जो जैसे आपका पपी जो है एडल्ट हो चुका है, वन ईयर का हो गया, तो उसके बाद क्या आपको उसको देना है। तो ऐसी कंडीशन में आपको एडल्ट डॉग फूड आता है जिसके दाने काफ़ी ज़्यादा बड़े होते हैं और पपी जो फूड होता है उसके दाने काफ़ी छोटे होते हैं, तो आपको डिफरेंस पता चल जाएगा। तो पपी की एज में अगर आप एडल्ट डॉग का फूड देते तो दिक्कत आएगी, अच्छे से खा नहीं पाएगा, चबा नहीं पाएगा और डाइजेस्ट नहीं होता। इसलिए आप एडल्ट डॉग को एडल्ट वाला फूड ही दीजिएगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जैसे कि बुल्ली हो गया, सेंट बर्नार्ड हो गया, ग्रेट डेन हो गया, उन लोग को भी है एडल्ट डॉग होते तो भी वो पपी वाला फूड देते, तो उसमें भी कोई दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं है, डिफरेंट इतना नहीं आता, बस वो दाने का फ़र्क आता है और कैल्शियम विटामिन का भी फ़र्क आता है, तो वो आपको ध्यान रखना है। तो आप पपी या फिर जाइंट जो डॉग ब्रीड होते हैं उनके लिए अलग अलग फूड कंपनी बनाती है, तो आप वो ला सकते हैं। आपको सर्च करना है थोड़ा बहुत कि कौन सा अच्छा है, किसमें प्रोटीन न्यूट्रिशन अच्छा है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपका जो है डॉग अच्छे से वो डॉग फूड खाना चाहिए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, दस के जी का बारह के जी का एक साथ लाते हैं, बट उसका स्वाद चला जाता है धीरे धीरे, तो डॉग फूड नहीं खाता, वो वेस्ट जाता है, फिर फेंकना पड़ता है। तो इससे अच्छा आप क्या करें कि उसको थोड़ा थोड़ा मतलब दो के जी का थ्री के जी का ला सकते हैं, आप फाइव के जी का ला सकते हैं। और जैसे पैकेट आप उसको तोड़ते हो तो उसके बाद एक डिब्बे में आप बंद करके रख सकते हैं, जिसके कारण स्मेल ना जाए। और इसके साथ साथ जैसे जैसे आपका पपी या फिर डॉग एडल्ट होता रहता है, एट मंथ का होता है, नाइन मंथ का होता है, वैसे आप उसको बॉइल्ड चिकन भी दे सकते हैं। बॉइल्ड चिकन एकदम से चालू नहीं करना, आपको धीरे धीरे देना है। उसके साथ जो पानी आता है वो भी आप उसे दे सकते हैं। एडल्ट डॉग को भी आप खाने को दे सकते हैं। एग आपको डेली या फिर नॉन वेज डेली नहीं देना है आपको, आपको हफ्ते में एक या दो बार उसे देना है, जिसकी जैसे उसकी हेल्थ है उस हिसाब से आपको उसको ग्रो करना है। उसके साथ साथ कभी कभार क्या होता है, डॉग का मूड ख़राब हो जाता है, फिर खाने में स्वाद नहीं आता, तो उस हिसाब से आप उसको ग्रेवी वगैरह दे सकते हैं। पेडिग्री की आती है, फिर ड्रूल्स कंपनी की भी आती है, वो आप उसे दे सकते हैं। उसके अलावा जैसे कि आप उसके अंदर कुछ छोटे मोटे जो टॉपिंग्स आते हैं वो भी डाल सकते हैं खाने के अंदर, जैसे खा सके। और हमेशा याद रखना, जैसा मौसम है, जैसा वेदर है, उस हिसाब से उसको खाना देना है। गर्मियों में उसका आपको थोड़ा बहुत ठंडा देना है, गर्मी जैसे कि ठंडी ज़्यादा आती है तो उस हिसाब से उसको थोड़ा बहुत गर्म खाना देना है, जैसे नॉन वेज वगैरह हो गया, एग वगैरह हो गया, तो उसके अंदर उसकी गर्माहट बनी रहे। और आपको वेदर के हिसाब से उसको खान पान में बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। गर्मियों में डॉग आपका नहीं खाता तो एक टाइम खाएगा, एक टाइम नहीं खाएगा, तो उस टाइप से आपको देना है। गर्मियों में भी ज़्यादा आपको नॉन वेज वगैरह या फिर बॉयल एग उसको नहीं देना, जिसके कारण उसको गर्मी ज़्यादा लगे लग सकती है। इसके अलावा जो दांतों के लिए प्रोटीन न्यूट्रिशन वाला टैबलेट आते हैं वो आप दे सकते हैं, बोन्स को मजबूत करने का टैबलेट आता है वो आप दे सकते हैं। डिवॉर्मिंग खास करके आपको टाइम टू टाइम ज़रूर करानी है, वो आपको बहुत होगा डाइजेस्ट सिस्टम के लिए इम्प्रूव करने के लिए, डॉग के हेयर को इम्प्रूव करने के लिए अच्छे से अच्छा आप आप जो है डिवॉर्मिंग के टैबलेट दे सकते हो उसको। अच्छी कंपनी का दीजिएगा और टाइम टू टाइम डिवॉर्मिंग करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो गाइस ये वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी लंबी हो जाएगी वीडियो आपको, फिर अगर आपको इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो मुझे ज़रूर से बताना, मैं थोड़ा बहुत आपको उसके अंदर और भी क्या क्या आप दे सकते हैं उस स्टेज में उसके लिए वीडियो बना दूंगा। तो आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बना बताना। आपने मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। तो गाइस मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.